हेलो फ्रेंड्स वेद मैई या केरियर एकेडेमी माँ आप समनू हार्दीक स्वागत छे दोस्तो चैनल ने सब्सक्राइब न करी होई तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करी चैनल ने सब्सक्राइब करू अने नवी नोटिफिकेशन मेड़ावा माटे बेल आइकन पर क्लिक करू आजे जोईश्यू दोरण आंठनू चेप्टर छ अंग्रेज शाषन ने भारत पर असर तो आ अंग्रेज ने भारत पर कई असरू थाई एना विशे आपने चर्चा करीश्यू पन ए पहलो आपने ए जहाने लेए के अंग्रेज शाषन ने शरूआत क्यार्थी थाई तो मित्रो 1608 मों आपने जानी चेए एम केप्टन होकिन्स हेक्टर नामनों जहाज लेए अने सुरत बंदरी आवे हाता अने आ सुरत बंदरी आवे बात तेव जहागीर ना दर्बार मों वेपार करवानी परवान गी मेरवे चे शरूआत मतों जहागीर तेमनी वेपार करवानी परवान गी आपतो न थी परन्तु थोड़ाक समय बाद भरी थी विननती करवा थी जहागीर द्वारा तेमनी वेपार करवानी परवान गी आपवामों आवे चे अने मित्रों 608 मों कैप्टान होकिन्स अच्छा माटे जहागी ना दर्बार मों गया तो एनू पन एक रिजन अतो कि आ कैप्टान होकिन्स ए फार्सी अने ओर्दू ना सारा एवा जानकार हता जेती करीने तेवो फटाफट फार्सी बोलवा लागया अने तेना थी इंप्रेस थाईने जहागी ने तेमने व्यापार करवानी परवान गी आपी अने 408 मों तेमने सुरत मुका में प्रथम व्यापारी कोठिस थापी त्यार बाद क्रमा शहा व्यापारनों सिल्शिलू अगर वदवा लागया अने त्यार बाद जोईये तो 7057 मों 7057 मों सुराज उद दोला अने रोबर्ड क्लाईव अच्चे प्लासी नों यूद थाई मित्रो आ पहरोच 1145 मों बंगाणा मों तेमने व्यापार करवानी परवान गी मडी हती अने 7070 मों फर्रुक शियर नामना मुगल बाच्चिय आए तेमने उत्तर भारातना मोटा बागना ख्षेत्रों मों व्यापार करवानी परवान गी आपी जेने मेगना कार्टा कहवामा आवे छे जेना पड़ेना में तेवे व्यापारी कुठिय उस्तापी अने बंगारामा पण फोर्ट विलियम एक किल्लो बनावे जेनो बंगाराना नवाब सिराज उत्त दवला ने खत्रों जना तो तेमने आ किल्लों तोड़ी पाड़े जेना पड़ेना में सत्तर सोने सत्तावनमो रोबर्ट क्लाईव अने बंगाराना नवाब सिराज उत्त दवला वच्चे युद्ध थयु परंतु मित्रों आ युद्मो रोबर्ट क्लाईवे बंगाराना नवाब सिराज उत्त दवला नो एक सेना पती हतो जेनो नाम हतो मिर जाफर तेने पोताना पक्षमो सत्तानी लालच आपीने पोताना पक्षमो करी दिदो जिना परेना में सिराज उद दौलानी हार थाई और आ मीर जापणना पूत्र मीर कासी में सिराज उद दौलानी हत्या करी हती अने आ रिते अंग्रेजोवे बारत पर पोताना शाषन नी शरुआत करी त्यार बाद 764 मा बक्सर नो युद थाई अने आ बक्सर ना युद मा पन अंग्रेजो नो जीत थावाती अंग्रेज शाषन नी बारत पर शरुआत थाई हवे आ अंगलेजोना शार्षन नी भारत उपर जारे शरुआज थाई त्यार बाद क्रमाश हाँ आ शार्षन नी भारत पर कई-कई असर थाई एना विशे आजे आपने जाणिये तो मित्रो भारत नी आर्थिक सम्रुद्धी छेक अडार में सदी सुदी यथावा दती मित्रो जोई है तो इस विशन एक नी अंदर भारत एक खुब सम्रुद्ध राष्ट्रह तो अने त्यार बाद जोई है तो अंगलेजो अने जारे चाउदमी सदी यह लेगे मध्य यूग पहला मध्यकालिन भारत न समय वखा देलेगे 1100 ने बाणों नी आसपास बारत नो जिडिपी दुनिया ना जिडिपी माँ 34.5 टकात मित्रो खुबज उन्चो जिडिपी हतेले भारत खुबज सम्रुद्ध हतो अने आ सम्रुद्ध दी अडार में सदी सुदी यथावात रही हती अवरंग जेबना अवसान बाद नी अराजकता पन तेने नुक्षान पहुचारी शकी नहती मित्रो आपने जानी छेके अवरंग जेब जेनो जन्म दाहुद मा थायो हतो अने जे अंतिम शक्तिशारी मुगल सम्राठ हतो त्या बाद तेनु मुर्ति थायो अने एनु अवसान थावाबाद अराजकता फेलाई परन्तु तेने भारत ने आर्थिक सम्रूत दिने असर के नुक्षान पहुचारी नहत विश्वाना इतिहास कारवई पन कबूल लिए छे के अडार्मी सदी सुधी भारत ने उत्पाधन पद्धती तेना उद्ध्योगो अने वेपारवानिजनु संगठन अजोड हता एज भारत दिश स्व वर्ष ना अंग्रेज कम्पनीना शासन मों तद्धन कंगाल अने पायमाल दिश बनेगे मित्रो आपना दिश ना उद्ध्योग दंदा वेपारवानिज ए खुबज अजोड हता परन्तु जारे स्व वर्ष मों अंग्रेज कम्पनीना शासन कम्पनीना शासन मित्रो स्व वर्ष उद्यातु आपने जाने चिये के 1757 युद्धु थाई त्यारवाद कम्पनी शासन पर पोतानों अधिकार मेरवी हतु अने जारे 1857 विपलव थाई एले ब्रिटिज ताजनों शासन लादवावावावी हतु एटले कम्पनीनों शासन इस्व वर्ष उद्यालियो अने आ शासन मों भारत कम्पनी तद्दन कंगार अने पायमाल बनी गयो जे इंग्लेंड ने माटे काचो माल प्यादा करनार अने तेना कारखना तईयार थाईला मालनों विशार बजार बन्यों हवे मित्रो जोई अंग्रेज साशन समय खेडूतो अने खेती एलेके खेडूतो उपर शी असर थे अने एमने खेती उपर पंशी असर थे तो बंगार, बिहार अने ओरिस्ताने दिवानी सत्ता मेरव्या पछी अंग्रेज्वने पोताने आवक वधारवानू एक विशार्क शेत्र मली गयू खेडूत वर्ग अने खेती वाड़ी ना भोगे तेव वधारे मों वधारे मैसुल उग्राववा लागया परिनामे खेडूत वर्ग पायमाल थायू गणी वखत गर ना दागी ना वेची ने पन खेडूतो मैसुल बरी शकता नहाता मित्रो एमनी मैसुली नितिज एवी हती के जिना परिनामे खेडूत वर्ग पायमाल थायू अने तेव मैसुल पन बरी शकता नहाता एवी एमनी पोजीशन मों आवी गया अने मैसुल न बरी शक्वाना परिरामे तेमने पोताने जमीन वेची नाखी खेलूतो नी गणी खरी जमीन दिवामो डुबी जती केटला खेलूतो शाहुकारो नी भारे व्याज प्रथानो भोग मनी पायमाल थाया अने खेती वाडी भागी पड़ी तेमो इस विशन सत्तर सोने सित्तिर्म बंगारामा दारून दुषकार पड़ी भुख मराना काराने लाखो लोको मरी गया अने करन वालेस नामना गवर्नर जनरले कायमी जमा बंदी नामनी मैसूल पद्धती अमलमा मुखी आति मित्रो खास आपने याद राखी शुँँ अवे conceptual question पूछे शे तो बंगारामों इस विशन 773 मों दुषकार पड़ी होतो ए वाक्के आपने याद राखी शुँँ कदास तमने conceptual question ने अंदर 1234 अने ABCD मों आपी दे विदान एक साच विदान बेतो आपने याद राखी शुँँ ये 773 मों बंगारामों कारों दुषकार पड़ी होतो और कॉर्णावलिस नामनों एक गवर्नल जनरल होतो जेने कायमी जमाबंदी नामनी मैसूली पद्धती अम माटे जमीननी मैसूल नक्की करी जेवों जमीनना कायमी हक जमीनदारों ने आपवामों आवतो एले के कमपनी ये पोतानी आवक निश्चित बनावी ने पोतानी पड़खे उबो रहे एवो जमीनदार वर्ग उबो कर्यों सामे खेडू तंतोड महनत करी टाड तड को करता तिनों सोचन ठतू हतो तो मित्रों अईयों कायमी जमा बंदी पद्धती लागू करी हतो एनों अईयों आपनी इमेज माजोई शकी छे एनों पोतो अनि अईयों चे मित्रों बरबात थेला खेडूतों हावे खेरूत वर्ग बरबात था एतले मित्रों समाल जिवन अस्त व्यस्त बने तो वरं हेस्टिंग्स नों समय आवें अव्यों गवर्नर जनरल बढ़ला है, वर्न हेस्टिंग ना समय मों मैसूल उग्रावनों काम जेने स्वपम आवतो तो तेने कलेक्टर कहवा मों आवता हता तो मित्रो अयव बने क्वेस्चन बने के कलेक्टर जारे जमिन मैसुल उग्रावता हता तो ए कलेक्टर कोना समय मों कहवाता तो वरन हैस्टिंग्स जेव बंगाराना प्रथम गवर्नर जन्रल बने हता अंग्रेजी राज्य तंत्रना आवा वहिवर्थी आपना देशनी पुराणी ग्राम स्वराज्यनी प्रथा नाश्पामी जुना वकत मों दरेक गाम एक नाना प्रजा सत्ताक जेव हतु जारे अंग्रेजो नुँ शाषन ना हतु ए पहलो दरेक गाम एक नाना प्रजा सत्ताक जेव हतु ग्राम बंचाय तो ज गामडानों वहिवर्थी हती देशनी करोड रज्यू जेवी ए ग्राम स्वराज्यनी संस्ता हती बहार ना आक्रामानों वखते औने सल्तनत शाषन व्यवस्ता वखते पन आपनी ग्राम स्वराज संस्ताव अडग उभी हती अंग्रेजो ये शरू करेली आ नवी शाषन पद्दती थी ए संस्ताव नाश पामी हती तो मित्रो जारे मेंस एक्जाम पूछाए त्यारे अंग्रेज शाषन दर्म्यान समाज जीवन ने लगतो कोई क्वेश्चन पूछे तो यामा आपने आ लखी शक्ये कंपनी सरकारे सामाजिक सुदाणानी जेरीत अपनाव यती तेने लोको मों भय उभो करे लोको ने लागियो के कंपनी सरकार इराधा पूर्वक ख्रिष्टी दर्म अंगीकार करावी भारत ना धर्म अने संस्कुजी नो नाश करवा मागे छे रेलवे अने लशकर मों भारत नी सामाजिक व्यवस्तानी वारम वार अवगन्ना करवा मों आवे छे तेवी मान्यता लोको मों उभी थाई आगराम एव फर्मान बहार पाडवा मों आवी हत्तु के हिंदी ए अंग्रेज ने सलाम बर्वी जो तेम करवा मों न आवे तो दंड के सजाने पात्र गणातु परेणामे अंग्रेज प्रत्य भारतियों ना दिल्मों रोश औने नफ्रतने लागने उत्पन्न थै भारतिय वेपार औने उद्योगों नु विनास्थ वित्रों तो हिंदी नी हाथ सारो युरोप ने तेमज एशिया ने जोईता कापड नो वदो माल पुरो पारति पच्चिम ना वेपारियों अही माल खरीदवा आवता हिंद मों बन्तु शन, उन, रेशम अने सुत्तर ना कापड नी विदेश मों मांग रहति हति धाका नी मुलायम बारिक मलमल नी दुनिया मों मोटी मांग हति कापड उप्रांच सुरोखार, मिठु, साकर वगेरे माल नी निकास थति तेना बडला मों बारत मों अड्रक सोना चांदी नी आयात थति हति त्यारवा जो ये मित्रो तो अंग्रेश सासन नो अमल थतोज आ स्थिती बडलाय गई सोना चांदी नो प्रवा उल्टी दीशा मों अड्रक सोना बारत मों आयात थति हति परन्तु जारे अंग्रेश सासन नो अमल थतोज त्यारे स्थिती बडलाय गई सोना चांदी नो प्रवा उल्टी दीशा मों वह वाला गई अनि अवध्योगे क्रांती नी शरुआत मों अंग्रेशो एकला बंगार मती आजना हिसाबे गणिये तो 500 करोड रुपिया मात्र बेदायका ना सासन मों उपाड़ी गया विचार करो खाली बंगारा नी जवाज हति मित्रो तो अखा देश मों किटली संपत्ती अंग्रेशो एकत्र करी हसी बारत मों उत्पन थतो काचो माल अनि भारत मों थी एकत्र करेल रुपिया नी मदथी अंग्रेशो इंग्रेशो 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 इंग् टाइभे यंग्येमा कोईग्येमिये प्राह Counल्यal फेंगर्से लुट्राषां लोग्येमिनग काशवला और इंग्येमिोरी प्राहिस लाढ़ा दनेघ्र लेऊ पिनीपर्स सेक पाईगर्स के शुक्तों तो माल भारत में मोगो पड़वा लागयो औने आ हरीपाई मा भारत ये उद्ध्योगो टक्की शक्या नई आ अंग्रेज नितीना काराणे कापट बनावाना दातुवाना काचना कागरना वहानो बांत वाना वगेरे आपना अनेख उद्ध्योगो नाशपा में लाखो कारीगरो बिकार बन्या अने धिमे धिमे भारत ना ग्राम में कारीगरो नी गरीबाई वद्वा लागीतों मित्र आपने जोईू तो इंगलेयन मथी जारे माल आवतो तेना उपर कोईपन प्रकान जकात लादवाम आवतो नातो अने भारत मथी जारे काचो माल लई जता इले एंशी टागा जिल जेना पैना में भारती ये उद्योग जन्ताओ पड़ी भागया अने गरीबाई वदी सुधाराओ तरफ शंका तो मित्रो विलियम बेंटिंग एक एवा गवरनर हता जेवने गणा बदा सुधारा करया तो विलियम बेंटिंग जारे भारत मों गवरनर जन्रल बनीने आव्या त्यारे इंगलेन मों उदार विचाषानी नों धिमेदे में फेलाओ थायो उतो अनि आ फेरफानी थोड़ी असर हिंद सुधी पहुची, अंग्रे शासको प्रजाना जीवन मों रसलिवा लागया, थोड़ा गणा लाबकारक सुधारा कैने विलियम बेंटिंग प्रमाण मों वधारे मान पामया, तो मित्र तेमें सती प्रथा प्रची विद्वा पुनह लगन, सती प्रथा उप़ार प्रती बैंद दराव तो काईदो मुक्यो, विद्वा पुनह लगन ने प्रोस्चा अना पिए। तो मित्रों आमने गणाबधा सुधालाओ, राजाराम मुहनराजीवास दर समा सुधालाकोने मदद्थी कर्या, ब्येंटिंगे कम्पनीना वैवर्ट मों बारतियोने स्थान आपिऊ, मित्रों आये कि इंपोर्टन पगलु गई चकाये कि ब्येंटिंगे जारी कम्पनीनों प अप्योग न करवो एवू अंग्रेजोओ ए फर्मान करी हतू परांतु जारे विलियम बेंटिंग गवर्नार जनरल बनिया त्यारे तेमने अदालत मों जारे न्याय मागो होय त्यारे मात्रुबाशान उप्योग करी शकाए एना माटे एमने ए रजा आपी राजाराम मोहनराय अने विजा सुधारको सती थवानो राक्षशी रिवाज बंद करावा गणावखती प्रयास करी रहा था अने बेंटेंगे आ सुधारकोने विनंती सांब्रे ने सतीठवानों रिवाज अटकावतो एक काईदो अडार सोने उगंतीस मों अमल मों मोकियो कात्व दो मित्रो सती अयुआ एकजाम मों क्वेश्चन पूचे एक सेंटेंस तमने आपी दे चाचा खोटा नो तो अईवेचे मित्रो सती प्रत्था नो रिवाज अडार सोने उगंतिस मो राजारा मोहन राइना प्रयत्नो थी लौड विलियम बेंटेंगे अमल मो मुक्यू बेंटेंग ना समय मो अंग्रेज अमलदारो भारत नो सुधारक वर्ग इचतो हतो तेवा को रिवाजो अड़कावा प्रयत्न करता हता आ सुधारा ओने भारत ना रोडिचू लोकोशंका नी नजरे जुवा लागया कम्पनी सरकारे केरावनी माटे दर साल एक लाख रूपिया खर्चवानों थड़ाव करे मित्रो विलियम बेंटेंगे केवा सुधारा करया जोओ तो कम्पनी सरकारे केरावनी ले सिक्षान पाचार दर वर्षी एक लाख रूपिया खर्चवानों एक थड़ाव करे परन्त तेनों अमल थायो नहतो छेवाटे बेंटिंग ना समय मां शिक्षान समीतिनी रचना थाई अने इस विशन अड़ासोने 34 मों मेकोले नामना एक अंग्रेज दारा सास्त्री ने अंग्रेजी केरावनीनों विचार आवियो मेकोले एक शरू करेली शिक्षान पद्धती थी हिंदी इवानों ने जोईये तेवो लाब नमले मेकोले एवो इचता हता के भारत में एक एवो वर्ग उभो करवामों आवि के जे तन्थी भारती होई परांतु मन्थी अंग्रेजी होई एटले एमने अंग्रेजी शिक्षान नी शरूआत करवाना प्रहत्नों करेला पोताना पूर्वजो ए विक्षावेली प्राचिन विद्यावो शिखवानों लाब बारतियों गुमावा लागया देशमों अंग्रेजी केरवनी शरूआत थाई अने आ शिक्षान पद्धती नों विरोध थाई महात्मा गांधी जी तो अने गुला मेनी केरवनी कही था अंग्रेजी शिक्षन थी अंग्रेजों ने जोईता बनेला कर्मचार्यों मर्वा लागया तेम छतो भारतियो ए शिक्षय मेडवा लागे अने तेम थी स्वात्यंत्र माटे राष्ट्रवादी मानस गडवा लागे। अव द्योगे क्रांती ना कारणे कारखा ना ओने दम दम ता राखवा अने मालनी हेरफेर माटे वाहन व्यवारनी अने संदेशा नी मागने पहुची वडवा नवा नवा यंत्रों नी शोद थवा लागी। हिंदमों पन तेना उपयोग करवा माँ आवे तो आपना वेपानी लाब मर्शे तेमज लश्करी अंकूष पन राखी शका से आ प्रकारना हेत्तु थी बारत मा रेलवे शरू करवा मौँ आवी अने मित्रों याद राखी शूँ कि बारत माँ सव प्रथम रेलवे नी आपा माटे जरूर जणातो इस विशन अडार सोने चौपपने टपाल अने तार संधेशाने आधूनिक पद्यती अपनावा मों आवी तो मित्रों आधुनिक भारत नो पिता तरीके उरक्वामो आवेछी आम बिटिश सासन ना सुधाराओ अंग्रेजोना हीत माटे हता तेम छतो राष्ट्रवाद ना उद्देश माटे ए भारतियो माटे आशिर्वाद रूप बन्या अंग्रेजी केरावनी पामेलो वर्ग विश्वना प्रवा हो थी माहित गार बन्या जेने देश मों समा सुधार ना अने राष्ट्रिय जागरुतिना कारियमों खुब अगत्यनी भुमिका बजवी वर्तमान पत्रो तारट पाल अने रेलवे थी भारत ना लोको एक विजानी नचीक आव्या तो मित्रो आ थाई भारत पर अंग्रेज शासर नी असरो जे मों विलियम बेंटिंग ना समय मों किटलाग सुधार आओ थया अने विजा कोड़न वली से काई मी जमा बंदी एक पद्धती अमल ममुकी जेना काराने भारत ना खिरू तो बेकार बन्या मित्रो चैनल ने सब्सक्राइब ना करी होए तो जडब थी मित्रो सब्सक्राइब करो अने बेल आइकन पर क्लिक करो अने अन्य मित्रो ने शेर करो अने मित्रो विडियो गमेतो लाइक करवानू उल्षो नई आपनो खुब खुब आभार